नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राकेश और आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे पाचक एंजाइमों का क्या कार्य है। जैसे कि प्रश्न है, पाचक एंजाइमों का क्या कार्य है? उत्तर है, भोज्य पदार्थ प्राकृतिक रूप से जटिल होते हैं। भोज्य पदार्थ प्राकृतिक रूप से जटिल होते हैं। पाचक एंजाइम जटिल कार्बनिक पदार्थों को छोटे तथा सरल पदार्थों में परिवर्तित करने में सहायक है। भोज्य पदार्थ प्राकृतिक रूप से जटिल होते हैं और जो पाचक एंजाइम होते हैं वो जटिल कार्बनिक पदार्थों को छोटे तथा सरल पदार्थों में परिवर्तित करने में सहायक हैं। तो भोज जो भोज्य पदार्थ हैं वे प्राकृतिक रूप से जटिल होते हैं और पाचक एंजाइम जटिल कार्बनिक पदार्थों को छोटे तथा सरल पदार्थों में परिवर्तित करने में सहायक हैं। ये कार्बोहाइड्रेट्स को ग्लूकोज में, वसा को वसीय अम्लों में तथा प्रोटीनों को अमीनो अम्लों में परिवर्तित करके भोजन का पाचन करते हैं। पाचक एंजाइम कार्बोहाइड्रेट्स को ग्लूकोज में, वसा को वसीय अम्लों में और प्रोटीनों को अमीनो अम्लों में परिवर्तित करके भोजन का पाचन करते हैं, जिससे कि वे क्षुद्रांत की भित्ति द्वारा सरलता से अवशोषित किए जा सकें। जिससे कि वे क्षुद्रांत की भित्ति द्वारा सरलता से अवशोषित किए जा सकें। अतः पाचक एंजाइम हमारी पाचन क्रिया को सुगम बनाते हैं।
इसलिए पाचक एंजाइम हमारी पाचन क्रिया को सुगम बनाते हैं। तो हे गाइज, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, comment करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।